हेलो एवरीवन, welcome और welcome back to my YouTube channel. So आज की वीडियो में शेयर करने वाली हूँ गाइस कुछ हैक जो आपके साफ़ सफाई करने में बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा और आपके काम ना मिनटों में हो जाएगा। तो बस बने रहिए वीडियो में एंड तक। तो चलिए मूव ऑन करते हैं पहले हैक पे। तो होता क्या है, जब बर्तन धुल देते हैं हम लोग तो काफ़ी गंदा स्मेल आने लगता है डिटर्जेंट का। तो मैं क्या करती हूँ, बॉटल ले लेती हूँ छोटा सा और इसमें नीडल को हल्का सा गर्म करके छेद कर लेती हूँ। इसके बाद कंफर्ट बेसिकली हम लोग कपड़े को नरिशमेंट करने के लिए यूज़ करते हैं, बट यहाँ पे मैं ना सिंक को जो है क्लीन करने के लिए और थोड़ा सा फ्रेगनेंस लाने के लिए मैं यूज़ करती हूँ। और कंफर्ट की जगह बॉटल में सोडा विनेगर डालकर सिंक के जो भी दाग धब्बे हैं वो ख़त्म हो जाएगा और क्लीन और ड्राई देखने को मिलेगा। तो इस तरीके से हम बॉटल को यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए आ जाते हैं अब दूसरी हैक पे। तो होता क्या है, जब भी, भी खाना बनाते हैं तो जो धुआँ निकलता है वो कहीं ना कहीं जाके चिपक जाता है और जो चीज़ें बिल्कुल काला काला सा हो जाता है। तो इसको साफ़ सफाई करने के लिए बहुत ही सिंपल हैक है। सबसे पहले जो है मैं पानी से इसको जितनी भी मिट्टी है, धूल है और जो भी धुआँ इस पर लगा हुआ है वो रिंस कर देती हूँ पानी डाल डाल के। उसके बाद जो है ना यहाँ पे ब्रश की हेल्प से स्क्रब कर देती हूँ।
और खिड़की की क्लीनिंग के लिए सोल्यूशन बना ली हूँ, जिसमें मैं ली हूँ डिटर्जेंट, बेकिंग सोडा एक चम्मच और विनेगर। अब इन सबको मैं बड़े से बाउल में डाल दूँगी और इसमें मैं पा, पानी डाल दूँगी सो that solution काफ़ी अच्छे से बन जाए ज़्यादा क्वांटिटी में, और विनेगर डाल दूँगी।
तो बस इसको लगाने से ना खिड़की में बिल्कुल भी बिना मेहनत किए ना खिड़की बहुत ही अच्छे से साफ़ हो जाती है। तो उसके बाद यहाँ पे मैं तीन चार चम्मच से डाल दी हूँ खिड़की पे और बस ब्रश की हेल्प से जो ना स्क्रब कर दूँगी। और आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा जो है धूल मिट्टी <laughs> जो जमा हुआ है वो एक ही बार में निकल गया। तो इस तरीके से मैं अपना खिड़की जो है सफाई करती हूँ। आप भी जो है इस तरीके से आप साफ़ करेंगे ना तो आपको बिना मेहनत किए जो है साफ़ हो जाएगी खिड़की। हालांकि मेहनत लगते हैं बट उतना नहीं जितना हम रगड़ रगड़ के किसी चीज़ को सफाई करते हैं। तो बस यहाँ पे मेरी खिड़की साफ़ हो गई है। तो खिड़की अगर साफ़ रहे ना तो रोशनी भी काफ़ी अच्छी आती है किचन में। तो चलिए अब आ जाते हैं तीसरी हैक पे। तो पूजा वाली थाली हो गई, तांबे वाले बर्तन, तो ये कुछ समय के बाद ना काला पड़ ही जाता है, कितना भी सफाई कर लो रोज़ तो कहीं ना कहीं इस दाग धब्बा देखने को मिलता है। तो इसको साफ़ करने के लिए ना बेस्ट हैक है, पहला डिटर्जेंट और उसमें ना एक चम्मच विनेगर डाल दी हूँ। तो ये एक सोल्यूशन हो गया। और दूसरे वाले में मैं ले लिया टमाटो केचप जो हम डेली खाते हैं, अगर एक्सपायरी हो गया है तो उसको हम इसमें यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं डिटर्जेंट और विनेगर से साफ़ कर रही हूँ, बहुत ही अच्छे से जो है ना ये साफ़ हो गया है।
इस वाले
हैक का ना मैं कभी भी एक्सपीरियंस नहीं ली थी, बट जब मैं इसको अप्लाई की ना तो लिटरली बता रही हूँ आई वाज सो हैप्पी। मतलब रिज़ल्ट देख के ना ऐसा लगा कि यार सच में काश मुझे पहले पता होता तो मैं
इतना मेहनत नहीं करना पड़ता पूजा थाली को साफ़ करने में। बस स्क्रब करने के बाद जो है मैं पानी से वॉश कर ली हूँ और आप देख सकते हैं कितना अच्छा रिज़ल्ट देखने को मिला है। जो भी दाग धब्बा है वो ख़त्म हो गया है। और यहाँ पे ना मैं छोटा सा जो है कोई ढक्कन ले ली हूँ और उसी पे मैं दिया रख दी हूँ सो that जो तेल है ना उसी ढक्कन पे गिरे और तेल जो है ना थाली पे नहीं गिरेगा और थाली भी नीट एंड क्लीन रहेगा और देखने में भी अच्छा लगेगा। तो गाइज़ ये वाली हैक ना आप ज़रूर ट्राई करना एंड होपफुली आप लोग ना फुली सेटिस्फाइड होंगे इस वाली हैक से। और टमाटो केचप से भी ना सेम रिजल्ट आएगा विदाउट एनी सेकेंड थॉट। अब बढ़ते हैं अपने चौथी हैक पे। तो अक्सर क्या होता है सोफ़ा पे बच्चे सुसु कर देते हैं या कवर नहीं लगा रहते हैं तो सोफ़ा गंदा हो जाता है। तो उसके लिए सबसे बेस्ट हैक है और मिनटों में साफ़ हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं पानी ले ली हूँ, इसमें इजी डाल दी हूँ और चार चम्मच जो है सैनिटाइज़र डाल दी हूँ। आप अपने अकॉर्डिंग भी डाल सकते हैं, ज़रूर नहीं है कि रेशियो जो है बराबर ही हो। और इसमें जो है ना बेकिंग सोडा और डिटर्जेंट डाल दी हूँ।
और यहाँ पे मैं हैंकी ले ली हूँ, इसको डिप कर दी हूँ। डिप करने के बाद जो भी पानी इसको स्क्विच कर दी हूँ। इसके बाद यहाँ पे मैं ग्लास लिड ली हूँ और इसको ना हैंकी से पूरा कवर कर ली हूँ। इसके बाद जो यहाँ पे मेरा रेडी हो गया है। अब मैं सोफ़ा अपना क्लीन क्लीन करूँगी और दो मिनट तक ना ग्लास लिड से मैं स्क्रब करती रहूँगी। हालाँकि स्टार्टिंग में जो है ना थोड़ा सा फोम बनेगा बट ना लेटर ऑन ये जो है ओके हो जाएगा।
हाँ?
तो इससे आप बिल्कुल भी घबराइएगा मत और ना साफ़ होने के बाद बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट देखने को मिलेगा।
अच्छा डोसा बनाओगे?
तो मैं तीनों जो है सीटर <laughs> क्लीन कर ली हूँ और मेरा बेटा बिल्कुल भी करने नहीं दे रहा था, तो उसको किसी तरह मना के जो यहाँ पे मैं क्लीन कर ली। अब मैं इसको ना फ़ैन ऑन करके पाँच मिनट तक जो है इसको ड्राई होने दूँगी। और जो बचे हुए सोल्यूशन है ना थोड़ा सा बच गया है, तो इसको मैं जो है अपना वॉशिंग मशीन और कॉफ़ी टेबल क्लीन कर लूँगी जो वाइट कलर में है। अक्सर वाइट कलर चीज़ों का साफ़ करने में ना बहुत ही दिक्कत जाती है, खासकर दाग धब्बे को। तो इस सोल्यूशन की हेल्प से ना जो भी दाग धब्बे हैं वाइट कलर वाले चीज़ों पे तो वो सेकंडों में ख़त्म हो जाएगा। तो बस अगर कुछ ऐसा दिक्कत जा रही है आपकी लाइफ में भी तो इस हैक को ना आप ज़रूर ट्राई करना।
तो
चलिए अब आ जाते हैं अपने पाँचवें हैक पे। तो अक्सर बच्चे क्या करते हैं घरों में, ये उनको कुछ मिल जाएगा पेन या फिर लिपस्टिक तो वो अपना कलाकारी जो करने लगेंगे दीवारों पे। तो यहाँ पे मैं क्या की हूँ, स्टील वाला स्क्रबर ले ली हूँ और जग में ना थोड़ा सा पानी ले लिया और उसमें डिटर्जेंट डाल दिया और बस इसको डिप करके ना हल्का हल्का हाथों से जो है स्क्रब कर दूँगी, ज़्यादा रगड़ के नहीं करूँगी, नहीं तो पूरा पेंट ही निकल आएगा तो वो ज़्यादा विजिबल होगा। तो इसको हल्के हाथों से मैं स्क्रब कर रही हूँ। इसके स्क्रब करने के बाद जो है ना कपड़ा भिगो के और उसको वाइप कर दी हूँ, पोंछ ली हूँ। और बस दस मिनट के बाद कुछ ऐसा देखने को मिला है रिज़ल्ट। चलिए अब आ जाते हैं अपने छठवें वाली हैक पे। तो घरों में ना कुछ ऐसे डिब्बे पड़े रहते हैं जिनकी हेल्प से जो है ना प्यारा प्यारा सा रंगोली बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैं ना इस डिब्बे को निडल की हेल्प से जो है ना छेद कर ली हूँ और फेविकोल वाले डिब्बे को ना ऊपर वाला जो पार्ट है उसको मोटा काटती हूँ, अगर पतला काटेंगे तो गिरेगा नहीं। तो बस इसकी हेल्प से जो है ना आ, मैं इस तरीके से रंगोली बना ली और जो पेन कलर है उसको मैं प्रेस करके डिज़ाइन बना लिया और जो इसको मैं निडल से छेद की थी उसकी हेल्प से जो मैं स्प्रिंकल कर ली। तो इस तरीके से ना हम प्यार सा रंगोली जो है बना सकते हैं। तो ये कैसा लगे हैक आप कमेंट में ज़रूर बताना। तो चलिए अब आ जाते हैं अपने सेवन्थ हैक पे। तो होता क्या है किचन में छोटे छोटे साचट पड़े रहते हैं तो जब भी भी खाना बनाने जाते हैं तो जल्दी मिलता नहीं है। तो इसके लिए बेस्ट हैक है। यहाँ पे मैं कार्टून ले ली और छोटा छोटा सा ना चार इक्वल साइज़ में कार्डबोर्ड बना ली हूँ और इसको मैं यहाँ पे स्टिक कर ली हूँ और पेपर डिज़ाइन की हेल्प से डेकोरेट कर लिया। इसके बाद यहाँ पे पुराने क्लिप्स पड़े हुए थे तो जितने भी मेरे पैकेट्स हैं लाइक सौंफ हो गया, धनिया पाउडर और जो भी जो है ना किचन में सैचेट पड़ा हुआ है तो उसको हम इस तरीके से क्लिप लगा के रख सकते हैं और चीज़ें ख़राब भी नहीं होगी। अब आ जाती हूँ एट्थ हैक पे। तो ऐसे बास्केट में अगर हम डायरेक्ट सब्ज़ी या फल रखते हैं तो फ्यूचर में ना इसको धुलने में बहुत ही ज़्यादा मेहनत लग जाएगा। तो it's better कि हम पहले से प्रिकॉशन ले लें। तो मैं क्या करती हूँ, पहले इसमें न्यूज़पेपर लगा देती हूँ, उसके बाद जो भी सब्ज़ी या फल रखना वो रख देती हूँ। तो इससे मुझे फ्यूचर में ना ज़्यादा मेहनत नहीं लगेगा धुलने में। अगर लाइनें ना हो तो न्यूज़पेपर लगाकर जो है हम कोई भी क्रॉकरी या डिब्बा रख सकते हैं। अब आ जाती हूँ नाइन्थ हैक पे। तो अगर हम लोग को अचानक से घर को डेकोर करना है तो हम अपने घर की चीज़ों से ही ना डेकोर कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे मेरे पास प्यारा सा बैंगल्स है तो इसको मैं ले ली हूँ और यहाँ पे टी लाइट है तो <laughs> इसको मैं ना रख दी हूँ इसके बीचों बीच में। उसके बाद ये तो बस लाइटर से जला दिया और घर में चीज़ें ऐसी पड़ी रहती है जिसकी हेल्प से हम DIY करके जो है घर को डेकोर सक, कर सकते हैं। तो ये DIY कैसा लगा मुझे जो है कमेंट में ज़रूर बताना आप लोग, मुझे बहुत ही अच्छा लगेगा जानकर। चलिए अब मूव ऑन करते हैं अपने टेंथ हैक पे। तो अक्सर क्या होता है जब भी भी फेस्टिवल आता है या कहीं पे भी हम फंक्शन में जा रहे हैं तो नाखून टूटे ना <laughs> ऐसा नौबत हो ही नहीं सकता है। तो आ, मैं क्या करती हूँ, मैं पूरा नाखून ना कट करके जहाँ से कटा रहता है ना, टूटा रहता है, बस वो वाला पार्ट को जो मैं कट करके शेप दे देती हूँ, मैं पूरा नहीं काटती हूँ।
तो ऐसे में क्या होगा, अगर हम पूरा काट देंगे तो एक अलग से दिखेगा।
तो बस इस तरीके से कट करके हम नेल्स को अपने बचा सकते हैं।
अब आ जाती हूँ अपनी इलेवेंथ हैक पे। तो नारियल तोड़ने में जितना मज़ा आता है उतना निकालने में नहीं। <laughs> जितना आसान नारियल तोड़ने में रहता है उतना निकालने में नहीं। तो मैं क्या करती हूँ यहाँ पे, जो नारियल है उसके एजेस को पहले मैं लोढ़ा के लोढ़ा से जो है ना निकालूँगी। अगर निकल जाए तो अच्छी बात है, अगर नहीं निकलेगा तो हम दूसरे हैक पे जाएंगे। वो ये है कि जितने भी नारियल हैं उसको पानी में हम छः घंटे के लिए छोड़ देंगे डालकर। उसके बाद छः घंटे बाद आप चाकू की हेल्प से या चम्मच की हेल्प से निकालेंगे ना, बहुत ही जल्दी निकल जाएगा बिना किसी दिक्कत का। अब आ जाती हूँ ट्वेल्थ हैक पे। तो घर में ना अ, अंडा बनाने के बाद जो एग सेल है वो हम फेंक देते हैं, बट अगर हम उसको सही तरीके से यूज़ करेंगे ना तो बहुत ही फ़ायदेमंद होगा।
तो एग सेल को अगर गमले में डाल देते हैं तो पेड़ को बहुत ही अच्छा न्यूट्रिशन मिल जाता है और कीड़े मकोड़े नहीं आते हैं और एग सेल में कैल्शियम बहुत ही ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है, तो पेड़ का जो जड़ है उसको स्ट्रेंथन कर देता है और बहुत ही अच्छा ग्रोथ करता है। तो अब आ जाती हूँ मैं अपनी लास्ट हैक पे। तो जब भी हम कुकर में कुछ भी कुक करते हैं, दाल या छोले, तो सीटी लगने से बच्चे जग जाते हैं। तो अगर हम बिल्कुल स्लो फ्लेम पे ना कुक करेंगे तो सीटी भी नहीं लगेगी। बस टाइम फिक्स होना चाहिए, पंद्रह या दस मिनट फिक्स करके अगर हम कुक करेंगे ना तो बहुत ईजिली कुक हो जाएगा बिना सीटी लगाए। तो बस ये रहा आज के वीडियो में। अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care.